आज हम तर्क शंग्रे के दूसरे पदार्थ जल का लक्षन एवं उसके भेद के बारे में अध्यन करेंगे तर्क शंग्रेकार ने जल का लक्षन इस प्रकार किया है सीत इसपर्स वत्ते आप है ठंडे इसपर्स वाला जल होता है सीतल इसपर्स वाला गुन जिसमें समवाई समंद से रहता है उसे जल कहते हैं सीतल इसलिए कहा गया है जिससें अगनी प्रत्वी और वायू में अती व्यापती नहो क्यूंकि अगनी में भी इसपर्स होता है किन्तु वह सीथ ने होकर के उश्न है प्रत्वी और वायू में भी इसपर्स है किन्तु वह सीथ है ने उश्न है इसपर्स इसलिए कहा गया है जिससे आकास में अती व्यापती दोस ने हो इसलिए ये जो ठंडे इसपर्स वाला जल है ता द्वीधा नित्या ए नित्या चै वह है दो प्रकार का होता है एक नित्ये जल और दूसरा ए नित्ये जल नित्या प्रमानू रूपा नित्ये जल होता है वो हो प्रमानू रूप में होता है और जो हमेशा बना रहता है ए नित पुनस्त्री विधा शरीर इंद्री विशे भेदात ये जो एनित्य जल है वह पुनह शरीर इंद्री विशे भेद से तीन प्रकार का होता है शरीरम वरून लोके जो जल से बना हुआ शरीर है वह वरून लोक में होता है ऐसा माना जाता है इंद्रीम रश ग्राहकम रसन जीवा अग्रिवर्तती और जो इंद्रीय है रस का अर्श्वाद करने वाली वह जीव के अग्रे भाग में रहने वाली है और विशे शरीत समुद्रादी और जल का जो विशे है वह नदी नाले सागर परियंत इस तूल जो जल हमें दिखाई देता है वह जल का विशे है और तरक शंग्रेकार जो तीसरा पदार्थ मानता है तेज उषका लक्षन एव भेद का अध्येन हम करेंगे वो इस प्रकार है उष्न इस्पर्षवत तेज है तद द्वी विधम नित्यम ए नित्येच नित्यम प्रमानू रूपम ए नित्यम कारे रूपम पुनस्त्री विधम सरीर इंद्रिये विशे भेदाद उष्न इस्पर्षवत तेज है उष्न इस्पर्षवाला द्रवे तेज होता है तद द्वी विधम वे तेज भी दो प्रकार का होता है नित्यम ए नित्येच एक नित्येच और दूसरा ए नित्येच नित्येच नित्यम प्रमानू रूपम जो नित्येच है वो प्रमानू की रूप में होता है और जो एनित्यम कार्य रूपम और जो एनित्य तेज है वह कार्य रूप होता है पुनस्त्री विधम एनित्य तेज फिर से तीन प्रकार का होता है उसके तीन भेद होते हैं शरीर इंद्रिये विशे भेदा शरीर इंद्रिये और विशे के भेद से शरीरम आदी आदी ते लोके तेज का जो सरीर है वो आदी ते लोक में रहता है इंद्रियम रूप ग्राहकम चक्षुम कृष्णतारा अग्रवरतती और इंद्रिये के रूप में तेज पार्थिव श होता है जो चक्षो रूप को घ्रण करती है आंख जो हम जिस रूप को घ्रण करती है यह तेज नेत्री के भीतर जो कृष्ण तारा होता है जो पुतली होती है उसके अग्रे भागे में होता है विशे चतुर विदह है और जो तेज का जो विशे है वो चार प्रकार का होता है भौम, दिव्वे, ओदर्य, आकरज, भेदाद भौम, दिव्वे, आकरज और ओदर्य इस भेद से चार प्रकार का होता है भौम, बंदेह, यादी, कम जो भौम आदी होता है वो अगनी आदी में रहता है और जो अगला जो तेज है है दिव्वे तेज जो दिवे तेज है ऐ विंद्यम दिवें विधूद आदी वह जल से प्रदिप्त होने वाली बिजली आदी जल को सुखाने वाली सूरिय किरने चंद्र किरने जो आकास में इस्तित रहती हैं उसे हम दिवे तेज कहते हैं मुक्तसे परिणाम हेतु ओदारियम आकरजम सूवरनादी और जो ओदारिय तेज है वह खाये हुए अन को पकाने वाली जो जट्रागनी होती है वह ओदर ये तेज है उदर में अन और जल को पकाने वाली जट्रागनी के रूप में ओदर ये तेज होता है और लाश्ट का जो तेज है वह आकरस तेज है जो सोना चांदी तांबा पीतल आदी जो आकरस तेज होता है वह खनन से उत्पन होता है धन्यवाद